Hello friends, welcome to TheCarGuide. मेरा नाम है Rishabh और मेरा काम है आप तक लेकर आना लेटेस्ट कार्स की न्यूज़, ऑफर्स, टेस्ट एसेसरीज और कमाल की amazing videos. Today we have an update regarding the Tata Harrier petrol version. उसकी कंफर्मेशन आ गई कि कब गाड़ी को लॉन्च किया जाएगा और कुछ इंजन स्पेसिफिकेशंस और features के बारे में भी पता लगा है, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। इनफैक्ट अगर आपके पास एक पुरानी गाड़ी है जिसे आप सेल करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा Cars24 का। बेस्ट वैल्यू जाने अपनी गाड़ी की फ्री ऑफ कॉस्ट जो आपकी INSPECTION होगी ऑल ओवर इंडिया, तो क्लिक करें अभी के अभी। स्टार्ट करते हैं आज के इस टॉपिक के साथ। तो Tata Harrier Petrol की कंफर्मेशन launch date जो आई है वो आई है अगस्त में। प्राइसिंग अभी सामने नहीं आई है, लेकिन फेस्टिव सीजन से पहले इस गाड़ी को लॉन्च कर दिया जाएगा ताकि आप दिवाली से पहले इस गाड़ी को अपने घर पर खड़ा देख सकें। सो इंटरेस्टिंगली इसमें आएगा एक 1.5 लीटर का petrol 4 cylinder direct injection petrol engine, turbo charge engine. जैसे अब 1.2 रेवट्रॉन इंजन आता है अभी उसमें नेक्सॉन में, उसी का 1.5 वर्जन होगा, उसी का बड़ा वर्जन होगा। इसमें हो गया आपको जो अच्छे features मिलने वाले हैं, we are quite excited about is of course जो नए वाले अलॉय व्हील्स हैं वो तो आएंगे इसमें। पैनोरामिक सनरूफ, Paddle Shifters इसमें आपको मिलने वाले हैं, मल्टीपल ड्राइव मोड्स मिलेंगे, स्पोर्ट्स मोड मिलेगा, साथ के साथ इसमें ऑटोमेटिक ऑप्शन भी आएगी तभी जो Paddle Shifters आ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो इस गाड़ी को और स्पेशल बनाने वाले हैं। मैं आपको बताऊं कि जो इसकी पावर है वो होने वाली है 150 हॉर्स पावर के आसपास, इससे ज़्यादा कम नहीं होगी, ऊपर ये वाली साइड पे होगी। अब close to you know competition अगर हम देखते हैं, सबसे क्लोज आते हैं इसके अंदर MG Hector, जिसमें सेल्स uh, फिगर्स की बात करें तो अप्रॉक्सीमेटली 60% ऑफ कार्स जो MG Hector सेल हो रही है वो पेट्रोल सेल हो रही है रेदर देन डीजल, मतलब including the petrol manual, DCT and hybrid. तो सारे 60% उसको परचेज करें बिकॉज ऑटोमेटिक की वजह से थोड़ा लोग उधर जा रहे हैं, बिकॉज डीजल में ऑटोमेटिक नहीं आता। तो वो उस चीज़ में मतलब यहाँ पर अब MG को छोड़कर लोग टाटा की तरफ अब क्योंकि जाना चाहेंगे Tata Harrier डीजल ऑटोमेटिक के साथ भी, और अब कंपनी पेट्रोल भी जल्दी लॉन्च कर देगी, तो टाटा हैरियर एक कंप्लीट पैकेज हो जाएगा। अब ये तो इसकी प्राइसिंग ही बताएगी कि क्या एक अफोर्डेबल प्राइस पर ये 1.5 लीटर का B S six engine company ला पाएगी या नहीं। नेक्सॉन के बी एस सिक्स इंजन को देखते हुए लगता है कि येस इट इज़ पॉसिबल. अब आप मुझे बताएं Tata Harrier Petrol के बारे में आप क्या सोचते हैं, नीचे कमेंट ज़रूर कर दें। इसमें आपको सब कुछ मिलने वाला है और आने वाले दिनों में आपके बारे में जो आपके लिए Tata Harrier Petrol की और भी जो डिटेल्स हैं वो इसी चैनल पर अपलोड हो जाएंगे, including the Tata Harrier diesel की जो टेस्ट ड्राइव आनी है वो भी इसी चैनल पर बहुत जल्द अपलोड होने वाली है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Until then drive safe and take care, bye bye.